रंका प्रखन के रंका पंचायट के सुकुल्डी आंगनबाडी केंद्र में कोविड-19 के 45 प्लस का टीका करण की जा रही है इस समन्द में बताते चले कि मुख्या प्रतिनीधी राजेस कुमार मधेशिया एवं स्वयम सेवक अमरेंद कुमार के द्वारा विशेज प्रचार प्रसार की गई थी जिसको लेकर सुकुल्डी आंगनमाडी केंद्र पर वैक्सिन लेने के लिए लोगों का तांता लगा सुकुल्डी एवं चौधरी मोहला में घर-घर जाकर लोगों को कुवीड का वैक्सिन लेने को लेकर फ्रेडिर किया गया जिसको लेकर आज सुपुल्डी आंगनमाडी केंद्र पर सैकडो वेक्ती 18 प्लस वैक्सिन लेने पहुचे परंतु वैक्सिन नहीं रहने के कारण लोगों को वैक्सिन नहीं लगी लोग उदास अपने घर वापस लोटे वहीं पर 45 प्लस लोगों को 30 लोगों को वैक्सिनेशन की गई इस समद में JSLPS के निरिक्षन कर रहे मनोस कुमार तिर्की ने बताया कि 18 प्लस का वैक्सिन अभी नहीं है आते ही सभी लोगों को वैक्सिन लगाई जाएगी जिसको लेकर रंकासमोदाइक स्वास केंद्र में संपर्क की गई वहाँ भी वैक्सिन नहीं है जीला से आने के बाद सभी लोगों को वैक्सिन लगाई जाएगी